हर्याना के किसान गन्ने का दाम बढ़ाने की मांग पिछले एक महीने से कर रहे हैं पर दर्शन भी कि इन्होंने सड़के जाम भी की लेकिन अभी तक मामला पेंडिंग था मुख्या मंत्री जी ने कमेटी विलाई थी किमेटी जो फैसला देगे उसके साब से सरकार कदम उठा कि 20 तारीक से 20 जनवरी से चीनी मिलों पर हर्याना में किसानों ने धरना शुरू कर दिया सरकार पर दबाव बनाने के लिए और यह बताने के लिए हमारी मांग मानों हम तभी पीछे हटेंगे बिस तारीक से चीनी मिलों में काम बने यह पानीपत की चीनी मिले सबसे पहले बदाओ जी इंतिजार था बाइस तारीकी मिटिंग का अब भी उमेद लगाए पर कोई आदमी सोते हैं समाधाने समाधान निकले अपने काम में लगें कल कोई नतीजा निकला अब आगे क्या होगा कल हमने कोई ना तो कोई किशान वहां पे मिलने गया सरकार से जो कुछ कोई मेंबर या कोई स्टेटमेंट देंगे हांके हमारे को उठाएंगे जो मारी शड़े 400 की डिमांड है वह मारी ऑपजुवल ओक्ते डिमांड है हम सब्सक्राइब परती किलो मांग रहे हैं हमारे मील की चिनी 42 उपे 45 पैसे किलो भी किया है इंडर्ण सिंग उड़ा सीम थे 2010 में मारा गन्या रेट 310 रुबे दा इन्होंने आठ साल में बावन रुबे दिया मारे गो आपके बड़ी नेता हों की जो बड़ी नेता है जो आपकी चला रहे हैं सारी सिस्टम को उनकी तरफ से अभी क्या देश है इंजार करो कुरक्ष ना रास्ते सारे जाम कर देंगे 27 तारिक से सब बलोग कर देंगे यह मेडिया के मादम से खुद हमीचा को चलोती देता हूं रेली नहीं होने देंगे हम आगे पीछे खटर की नहीं होने दिदी हमने अर्याना सरकार ने किसानों बार बार परार किया है किसान आंडोलों पाकिस्तानी तालीबानी पता नी क्या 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 है किसान लोगे नारे पे देश में आथा जिसने यास वासन दिया था ना का हमें दुगनी आय करेंगे 2022 में दुगनी आया हुजागी और अच्छे दिन के जो वाद्ये किये थे हम तो हाथ जोड़ का मोधी जी को कहते है अरे पुराने दिन ही बढ़िया थे आप कोंग्रेस वाले हैं समर्थर नंदेनी आया क्योंकि कई जगा हो भी रहा है और आपको शायद मुद्दा चाहिए था बहुत बड़ा मुद्दा मिलगे किसानों का सबसे पहले तो मैं आपके माद्यम से यह बताना चाहता हूं कि य इसमें से एक ट्राली हमारी भी है तो पहले किसानी के हिसाब से बैठा हूं मैं मेरे बड़े बजूर्ग बैठे नोजवान साथी बैठे कोई भी अंदोलन होता है मैं राजनितिक पार्टी को अलग रखते हुए और किसान का बेटा होना है कि नाते समाज की पहले सेवा करत हूं रही बाथा आपने कहा कि मैं कॉँस पार्टी से संबस रखता हूं । अब क्या आगे क्या क्या та औके हिसाब से क्या होगा आगे 뒤 होना तो यह चाहिए था जिस्तर है आधरनिया पढूर्धानमंदरी शिरे निरेंदर मोधी जी ने कहा था कि हम 7 में आते ही पहली सरकार सत्ता में आने से पहले बोलती थी कि हम किसानों को स्वामिन थाना योग सी टू प्लस 50% के तहत अब वो सरकार 2015 में एफिडेविट देती है सुप्रीम कोल्ट में कि अगर किसानों को MSP दिया गया तो वीतिया गाटा हो जाएगा अब 2022 भी जा चुका है किसानों की आए दुगनी नहीं आप बोलो आपने तो गड़ी लड़ाईयां लड़ी पहले भी एक फेर लड़ाई लड़ रहे हैं अब के होगा आगे के होगा बताओ मैं अपने सबी सरोतों को सुने वाड़े को नमस्कार करता हूँ अब जो समझोता भी क्या चंडी गड़ भी गए जे किसान के बड़े बड़े नेता अब इनों किसानों ने जो दाना डाल दिया तो नहीं उठेंगे एक चीज क्लियर करो मैं बहुत लोगों के मुझ से सुने आज भी मेरी किसी से बात हुई वो कहना जी पंजाब वाला भावी देदें कई लोग साड़ी चार सो सु अड़े हैं अब साड़ी चार सो रुपे अगर आप कुछ सरकार देगी तो चीनी तो फिर साथ रुपे अगर वह बोले ना जैसे 60 रुपी और जगी तो शाट रुपे में किसान भी तो आएगा हम लोग भी तो आएंगे नेता जी ने बता था अग उड़ा तेरे राजमा जीरी गई जाजमा है खटर तेरे राजमा जीरी गई भी आजमा है वारे पास नो को जाए तो 22 जनवरी क जो गना कमेटी की मिटिंग होनी थी, किसान ने तब ही ते कोई फैसला नहीं निकला, आज 23 जनवरी है, अब सब की नजरें सब को इंतजार 26 जनवरी की जीन में जो किसान, सिंक्त किसान मोर्चा की बैठो को रही है, वहां से मिलने वाले किसी फैसले का इंतजार है, या फिर अमिज शाजी की जो रैली है, 29 तारीकों, उस रैली के बारे में ये कह रहे हैं कि रैली हम होने नहीं देंगे, और आपको सडकों पे गन्य की ट्रालिया खड़ी नजर आएंगी, कैमराबैन रजीश कुमार के साथ, दिवेंदर कतोरिय है, टोटल नियूज, पानीपत बीर आपकों